नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल Comics life में। शुरू करते हैं Manoj Comics की एक और मज़ेदार Comics, MAKDI RANI AUR RAHASAYMAY HATYARA PART 2। पूछताछ तो मुझे उस उल्लू के पट्टे टिंगू और उसके साथियों से करनी है। वह चोर के फरार होने के संबंध में जरूर कुछ जानते होंगे। फिर सब इंस्पेक्टर रामनाथ को आदेश देते हुए बोला, पहले टिंगू को पकड़कर यहाँ ले आओ, पूछताछ की कार्यवाही हम उसी से शुरू करेंगे। जनाब, आप अपने बेटे को लाने के लिए कह रहे हैं? हाँ, ठीक है जनाब, जैसी आपकी इच्छा। इतना कह रामनाथ फौरन वहां से चला गया और तारकुंडे दनदनाता हुआ अपने कमरे की ओर बढ़ गया। लेकिन अपने कमरे में कदम रखते ही बुरी तरह चौंक उठा। डॉक्टर पूनम, आप यहाँ? क्या बात है इंस्पेक्टर तारकुंडे, आप कुछ ज़्यादा ही परेशान नजर आ रहे हैं। अगर आपको MAKDI RANI ने यहाँ भेजा है तो मैं आपको बता दूं कि मैं बिल्कुल भी परेशान नहीं हूँ। अगर यह बात है तो मैं चली जाती हूँ, लेकिन इतना जान लीजिए, MAKDI RANI की मदद के बिना सफलता आपके हाथ नहीं लग सकती। और अगर MAKDI RANI किसी अन्य पर मेहरबान हो गई तो आपको लेने के देने पड़ जाएंगे। जरा धीरे बोलिए डॉक्टर पूनम, क्यों तारकुंडे का कुंडा करने पर तुली हैं? सॉरी इंस्पेक्टर, मैं आपको यह बताने आई थी कि KALA AADMI serial के कैमरामैन नारायण स्वामी की उसी के घर में हत्या कर दी गई है और पंकज मलिक की तरह हत्यारा उसका सिर भी काटकर अपने साथ ले गया है। देर सवेर यह खबर आप तक पहुंची जाएगी, पर MAKDI RANI के कहने पर मुझे आप तक खबर पहुंचाने के लिए अभी आना पड़ा। व्हाट? पहले KALA AADMI serial के थर्ड एपिसोड की चोरी, फिर पंकज मलिक की हत्या और अब कैमरामैन की। तारकुंडे बुदबुदा उठा। आप मिस्टर विनोद को भूल रहे हैं इंस्पेक्टर, जिसकी थर्ड एपिसोड के दौरान मृत्यु हो गई थी। ओ यस, लेकिन विनोद की मौत तो महज एक दुर्घटना थी। यह आप समझते हैं, लेकिन MAKDI RANI का कहना है कि विनोद की हत्या की गई थी। क्या यही सब बकवास बताने के लिए MAKDI RANI ने आपसे कहा था? तारकुंडे चिढ़ उठा। सिर्फ यही नहीं, उसने यह भी कहा था कि अगर आप विनोद के बारे में पूरी जानकारी उसे दे देंगे तो वह बहुत जल्द अपराधी को आपके हाथों पकड़वा देगी। क्या आप सच कह रही हैं? पूनम की बात सुन तारकुंडे का चेहरा खिल उठा। आपको शक है? नहीं नहीं, जब आप कह रही हैं तो मुझे विश्वास है। आपको जो जानकारी चाहिए मैं आपको दूंगा, पर अपराधी मेरे ही हाथों गिरफ्तार होना चाहिए। फिर पूनम के विश्वास दिलाने पर तारकुंडे ने विनोद के मृत्युकांड की फाइल रिकॉर्ड रूम से मंगवाकर पूनम के हाथ में थमा दी। डॉक्टर पूनम ने फाइल का गहराई से अध्ययन किया और आवश्यक जानकारी डायरी में नोट करने के बाद फाइल तारकुंडे को लौटाते हुए बोली, क्या आप हवेली के मालिक राजा वीरेंद्र प्रताप से भी मिले थे? मैंने मिलने की कोशिश की थी, पर पता चला कि वे कई साल पहले अपने जुड़वा बेटों के साथ विदेश चले गए थे और वहीं बस गए हैं। जुड़वा बच्चे? अगले ही पल उसकी सोचों में विनोद के हमशक्ल का चेहरा उभर आया। ओह, पूनम सोच में डूब गई। कहीं विनोद वीरेंद्र प्रताप का बेटा ही तो नहीं था और नारायण स्वामी का हत्यारा उसका जुड़वा भाई जो अपने भाई की मौत का बदला ले रहा हो? तभी एक सवाल पूनम के मस्तिष्क में उभरा, लेकिन पंकज मलिक का इनसे क्या संबंध हो सकता है? उसने विनोद की हत्या क्यों की?
आप क्या सोचने लगी डॉक्टर पूनम? तारकुंडे का प्रश्न सुन पूनम की सोचें टूट गई। वह संभल कर बोली, वीरेंद्र प्रताप के विदेश जाने और बसने की जानकारी आपको किसने दी? उनकी हवेली के बूढ़े चौकीदार ने, जो पिछले पाँच साल से उस हवेली में रह रहा है। तत्पश्चात अच्छा अब मैं चलती हूँ। मुझे उम्मीद है बहुत जल्द वह RAHASAYMAY हत्यारा आपकी गिरफ्त में होगा। लेकिन किसी को कहिएगा नहीं। आप निश्चिंत रहिए, हमेशा की तरह इस बार भी सहरा आपके सिर ही बंधेगा। इंस्पेक्टर तारकुंडे को आश्वासन दे पूनम चली गई। डॉक्टर पूनम के जाने के बाद एक बार यह मामला सुलझ जाए, फिर मकड़ी रानी की किसे परवाह है। हा हा हा। तभी फोन की घंटी बज उठी। रिसीवर कान से सटाता हुआ तारकुंडे दहाड़ा, कौन? जनाब, मैं रामनाथ बोल रहा हूँ। आपका बेटा टिंगू घर पर नहीं है। हमने उसका दूसरे ठिकानों पर भी पता किया, पर उसका कहीं कुछ पता नहीं है। कोई बात नहीं, उसकी खोज जारी रखो। जैसे भी हो उस गधे के बच्चे को कान पकड़कर मेरे सामने लाओ, समझे? आदेश दे मुंह बनाते हुए तारकुंडे ने रिसीवर क्रेडल पर पटक दिया। उधर अजय और टिंगू ब्लैक टावर के विशेष कक्ष में बैठे बेसब्री से मकड़ी रानी की प्रतीक्षा कर रहे थे। तभी मकड़ी रानी वहां पहुंचते हुए बोली, तुम लोग यहाँ? हम आप ही का इंतजार कर रहे थे दीदी। तभी अजय बोला, आपके आदेशानुसार हम वीरेंद्र प्रताप सिंह की पुरानी हवेली पर गए थे। फिर अजय मकड़ी रानी को हवेली में घटी घटना के बारे में बताने के बाद बोला, हमने आज रात हवेली में फिर जाने का फैसला किया है, इसलिए हम वहां से सीधे यहाँ आए हैं ताकि आपकी राय ले सके। तुम लोगों ने सीधे यहाँ आकर ठीक ही किया है। अब तुम दोनों रात होने तक यहीं रहना। वो क्यों दीदी? क्योंकि तुम्हारे डैडी को तुम्हारी तलाश है। शायद वे यह समझते हैं कि तुम अपराधी के संबंध में कुछ जानते हो। ओह। तब मकड़ी रानी बोली, आज रात तुम्हें अपनी योजना पर अमल करना है। अगर तुम लोग पुलिस के चक्कर में फंस गए तो तुम्हारी आज की योजना पर पानी फिर जाएगा। ओह, हम समझ गए दीदी, परंतु अगर हम किसी मुसीबत में फंस गए तो? घबराओ नहीं, मुसीबत की घड़ी में तुम मुझे अपने करीब ही पाओगे। और फिर शाम होते ही अजय और टिंगू हुलिये के साथ साथ अपने चेहरे पर भी परिवर्तन कर मोटरसाइकिल पर सवार हो पुरानी हवेली की ओर चल पड़े। दो घंटे के सफर के बाद वे अपनी मंजिल के करीब जा पहुंचे। पुरानी हवेली से कुछ दूरी पर मोटरसाइकिल खड़ी कर अजय और टिंगू पैदल चलते हुए हवेली का गेट पार कर अंदर दाखिल हो गए। यहाँ तो अंधेरा ही अंधेरा है अजय। घबराओ नहीं, मुझे रास्ते का अंदाजा है। इतना कह अजय टिंगू का हाथ थाम आगे बढ़ने लगा और जैसे ही वे हवेली के गुंबद में दाखिल हुए, अजय ने टॉर्च जला ली। टॉर्च की रोशनी के सहारे वे सीढ़ियां चढ़ते हुए ऊपर जा पहुंचे। टिंगू, मुझे विश्वास है कि यहाँ कोई खुफिया रास्ता है। उसी रास्ते से अपराधी विजय को लेकर गायब हुआ था। तुम्हारा कहना सही है अजय, आओ हम उस खुफिया रास्ते का पता लगाने की कोशिश करते हैं। तभी हल्की सी आहट हुई। लगता है आसपास कोई है। यह विचार मन में आते ही अजय ने टॉर्च बुझा ली।
लेकिन इससे पहले कि अजय टिंगू को खतरे के प्रति सावधान कर पाता, उनके पैरों के नीचे एक खला उत्पन्न हुआ और वे नीचे गिरते चले गए और अंततः नरम जमीन पर गिरकर तेजी से ढलान पर लुढ़कते हुए एक पत्थर की दीवार से टकराकर रुक गए। आह, हाय! इस बीच अजय के हाथ से टॉर्च छूट चुकी थी, लेकिन संभलने के तुरंत बाद टिंगू ने जेब से माचिस निकाल तीली जला दी। तीली की धीमी रोशनी में वे अपनी स्थिति का जायजा लेने लगे। तभी वो देखो, सुरंग! ओह! अगले ही पल वे उस सुरंग में दाखिल हो गए। काफी देर तक चलने के बाद अचानक वे ठिठक कर रुक गए। लगता है ऊपर कोई वाहन है। तो क्या हम सड़क के नीचे हैं? अभी वे कुछ दूर और गए थे कि सुरंग के अगले मोड़ पर उन्हें हल्की सी रोशनी दिखाई दी। वे तेजी से चलते हुए मोड़ तक जा पहुंचे, लेकिन जैसे ही उन्होंने मोड़ पार किया, आई! ओह! दीवार पर टंगे हुए सिरों को देख अजय और टिंगू काफी देर तक अपनी जगह से हिल नहीं सके। तभी वहां जोरदार कह कह की आवाज गूंजी, जिसे सुन अजय व टिंगू अपने हवासों में लौट आए। हा हा हा! ओह, यह हंसी की आवाज कहाँ से आ रही है? प्रेत हंस रहे हैं। अजय भागो, वरना हम दोनों भी मारे जाएंगे। तभी हा हा हा! ओह, काला आदमी! आखिर तुम दोनों की मौत तुम्हें यहाँ खींच ही लाई। कहने के साथ ही काले आदमी ने रिवॉल्वर निकाल लिया और अजय व टिंगू पर तानता हुआ भयानक स्वर में बोला, खबरदार, कोई गलत हरकत करने की कोशिश मत करना। चुपचाप पीछे मुड़ो और हाथ उठाकर आगे बढ़ो। अजय और टिंगू ने काला आदमी का आदेश मानने में ही अपनी भलाई समझी। काला आदमी उन्हें कवर किए हुए उनके पीछे चल पड़ा। उधर ठीक इसी दौरान मकड़ी रानी हवेली के दाहिने ओर बने कॉटेज की ओर बढ़ रही थी, जिसमें रोशनी नजर आ रही थी। शायद इस हवेली का चौकीदार इसी कॉटेज में रहता है। मुझे उसी से अजय और टिंगू के बारे में पूछना चाहिए। थोड़ी ही देर बाद मकड़ी रानी कॉटेज का दरवाजा खटखटा रही थी। कुछ क्षणों के उपरांत बूढ़े चौकीदार ने दरवाजा खोला। ओह मकड़ी रानी, आप यहाँ? तो तुम मुझे जानते हो चौकीदार? आपको भला कौन नहीं जानता। अखबारों में आपके चित्र और कारनामों की चर्चा अक्सर छपती रहती है, लेकिन इस समय आपने यहाँ आने की तकलीफ कैसे की? दो लड़के इस हवेली में आए थे, तुमने उन्हें जरूर देखा होगा। बूढ़ा चौकीदार नकारने वाले अंदाज में सिर हिलाकर बोला, आज कुछ ठंड ज्यादा है, इसलिए शाम ढलने के बाद से मैं अंदर ही हूँ। उससे पहले मैंने किसी को भी आते जाते नहीं देखा। आप बाहर क्यों खड़ी है? अंदर आइए ना, मुझसे ठंड बर्दाश्त नहीं होती। लगता है तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है, तुम्हें अपना इलाज कराना चाहिए। सहानुभूति प्रकट करती हुई मकड़ी रानी बूढ़े के पीछे पीछे अंदर चली गई। अंदर पहुंचते ही मकड़ी रानी की निगाहें सामने दीवार पर टंगी एक तस्वीर पर जा टिकी। मकड़ी रानी को तस्वीर की ओर देखते पाकर चौकीदार बोला, यह राजा वीरेंद्र प्रताप और उनके जुड़वा बच्चों की तस्वीर है, काफी पुरानी है। अब तो महाराज बूढ़े और बच्चे जवान हो चुके होंगे, उन्हें देखकर पहचान पाना मुश्किल होगा। मकड़ी रानी के शब्द सुन बूढ़ा चौकीदार गहरी चुप्पी साध गया। तभी मकड़ी रानी अचानक बूढ़े की तरफ मुड़ती हुई अत्याधिक कठोर स्वर में बोली, वे दोनों लड़के कहाँ हैं? कि कौन लड़के? वे यहाँ नहीं आए।
बनो नहीं राजा वीरेंद्र प्रताप, यह आप क्या कह रही हैं? पहले मुझे शक ही था, लेकिन तस्वीर देखने के बाद मेरा शक विश्वास में बदल गया है राजा वीरेंद्र प्रताप। ओह, तो तुम मुझे पहचान गई। मुझे तुम्हें तभी पहचान लेना चाहिए था जब तुम्हारे पुलिस को दिए हुए विदेश के पते का हवाला देकर मैंने टेलीफोन पर अपने वहीं बसे एक मित्र से जानकारी मांगी और उसने मुझे बताया कि तुम वहां बसे जरूर थे, लेकिन तुम्हारी गैर कानूनी हरकतों के कारण पुलिस तुम्हारे पीछे लग गई थी। अतः पिछले पाँच सालों से तुम वहां से फरार हो। सिर्फ वहां की ही नहीं, इंटरपोल की पुलिस को भी तुम्हारी तलाश है। हाँ, मैं वहां से भागकर यहाँ आ गया और चौकीदार बनकर अपनी ही हवेली में रहने लगा ताकि मुझ पर किसी को शक न हो। लेकिन हमारी आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं थी, इसलिए तुमने अपनी बहुत पहले लिखी कहानी पर टीवी सीरियल बनाने के लिए अपने बेटे विनोद की मार्फत पंकज मलिक से कांटेक्ट किया और जब वह सीरियल बनाने लगा तो विनोद तुम्हारे इशारे पर उसे ब्लैकमेल करने लगा। हाँ, वह बहुत कम पैसे दे रहा था, जबकि कहानी और मेन रोल विनोद का था, इसलिए हम उसे परेशान करने लगे। क्योंकि तुम जानते थे कि पंकज मलिक इस सीरियल के दो भागों पर काफ़ी पैसा लगा चुका है और काफ़ी कर्ज ले चुका है, अतः तुमने सोचा अगर तुम लोग उसे परेशान करोगे तो वह विनोद को न केवल मुंह मांगी रकम देने को तैयार हो जाएगा, बल्कि उसे अपना हिस्सेदार बनाने को भी मजबूर हो जाएगा। हाँ, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया। उसने विनोद की हत्या कर दी। इस सच्चाई का पता मुझे तब चला जब मैंने नारायण स्वामी को पंकज को धमकी देते सुना। उस दिन पहली बार ज़रूरत की वजह से मैं पंकज के घर पैसे लेने गया था, लेकिन अपने सीने में नफरत और बदले की आग लिए चुपचाप लौट आया। और विनोद की मौत का बदला लेने के लिए तुमने अपने विनोद के हमशक्ल दूसरे बेटे को KALA AADMI बना दिया। हाँ, लेकिन पहले हमारा इरादा पंकज के खिलाफ सबूत हासिल कर उसे सजा दिलाने का था, लेकिन जब तुम्हारी यह ख्वाहिश पूरी न हुई तो तुम लोग हत्या जैसे घिनौने कर्म पर उतर आए। पर अब तुम लोगों का खेल खत्म हो चुका है। हमें कोई नहीं रोक सकता MAKDI RANI। हम बदला लेंगे, एक एक को चुनकर मौत के घाट उतार देंगे। हम राजा हैं, हम अपने बेटे की मौत का इंसाफ स्वयं करेंगे। हा हा हा। बूढ़ा पागलों की तरह हंसने लगा। और फिर, अब तुम भी यहाँ से बचकर नहीं जाओगी, तुम्हें भी उन लड़कों के साथ मौत के घाट उतार दूंगा। यह बेवकूफ़ी भरा ख्याल अपने दिल से निकाल दो वीरेंद्र प्रताप, थोड़ी ही देर में पुलिस यहाँ पहुंच जाएगी। पुलिस को यहाँ कुछ नहीं मिलेगा। हा हा हा। तभी मौका देख MAKDI RANI ने अपनी बेल्ट का एक बटन दबा दिया। बटन दबते ही आह! और इससे पहले कि बूढ़ा संभल पाता, अब तुम मुझे मेरे उन साथियों के पास ले चलो जो तुम्हारी कैद में हैं। आह! बूढ़ा वीरेंद्र प्रताप सिंह जल्दी ही MAKDI RANI का आदेश मानने को तैयार हो गया। उधर KALE AADMI ने अजय और टिंगू को भी ले जाकर विजय के साथ बंधनों में जकड़कर बलि की बेदी के नीचे खड़ा कर दिया था। मैंने तुम लोगों को पहले ही चेतावनी दी थी कि मेरे रास्ते से हट जाओ, पर तुम लोग नहीं माने। अब मरने के लिए तैयार हो जाओ।
घबराओ नहीं, तुम लोगों को कोई तकलीफ नहीं होगी। मैं इस बटन को दबाऊंगा, बटन दबते ही तुम्हारी गर्दन के ऊपर लटक रहा ब्लेड तुम्हारी गर्दन पर गिरेगा और एक झटके में एक साथ तुम तीनों की गर्दन धड़ से कटकर दूर जा गिरेगी। हा हा हा। भयानक हंसी हंसते हुए काले आदमी ने बटन दबाने के लिए हाथ बढ़ा दिया, लेकिन इससे पहले कि काला आदमी बटन दबा पाता, एक लाल किरण लपलपाती हुई उसके जिस्म से आकर टकराई और हाय, बचाओ बचाओ! जाओ राजा वीरेंद्र प्रताप, अपने दूसरे बेटे को बचाओ, वह तुम्हारे पाप और अपने गुनाहों की आग में जल रहा है। कहने के साथ ही MAKDI RANI ने वीरेंद्र प्रताप को काले आदमी की ओर धकेल दिया। बूढ़ा वीरेंद्र प्रताप बदहवासी किसी हालत में अपने बेटे की ओर लपकते हुए चिल्लाया, घबरा मत बेटे प्रमोद, तुम्हें कुछ नहीं होगा, मैं तुम्हें मरने नहीं दूंगा। और वीरेंद्र प्रताप अपने बेटे के जिस्म की आग बुझाते बुझाते खुद भी बुरी तरह झुलस गया। थोड़ी देर बाद, अब इनका क्या किया जाए? जो कुछ करना है पुलिस करेगी, अब ये भाग नहीं सकते, अतः पुलिस के यहाँ पहुँचने से पहले ही हमें निकल चलना चाहिए। लेकिन हवेली से जाने से पहले MAKDI RANI ने गेट पर इंस्पेक्टर तारकुंडे के लिए मैसेज छोड़ जाना उचित समझा। इंस्पेक्टर तारकुंडे जब यहाँ पहुँचेगा तो यह पर्चा उसे मिलेगा। इस पर्चे की मदद से उसे अपराधियों तक पहुँचने और उनके खिलाफ सबूत जुटाने में परेशानी नहीं होगी। MAKDI RANI के वहां से जाने के थोड़ी ही देर बाद इंस्पेक्टर तारकुंडे अपने दल बल सहित वहां पहुंच गया। MAKDI RANI का पर्चा उसे मिल गया। पर्चे की मदद से वह बिना किसी परेशानी के हवेली के तहखाने में पहुंच गया और अपराधियों को गिरफ्तार कर उनके खिलाफ सारे सबूत भी बरामद कर लिए। तलाशी के दौरान तारकुंडे को KALA AADMI serial के थर्ड एपिसोड की वीडियो रील भी मिल गई। इस तरह तारकुंडे के भाग्य का सितारा एक बार फिर चमक उठा और दूसरे दिन के अखबारों में उसी के नाम की चर्चा आम हो गई। तो यह थी MAKDI RANI series की एक मज़ेदार comics. ऐसी ही मज़ेदार comics के लिए बने रहे मेरे साथ और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।